दोस्तों क्या आपने कभी ऐसी मोटर साइकल देखी है जिसमें एक पूरा कार का इंजन लगा हुआ है और क्या आपने कभी दुनिया की सबसे तेज चलने वाली मोटर साइकल देखी है या फिर आपने कभी ऐसी बाइक देखी है जिसमें एयरक्राफ्ट यानि हवाई जहाज क इंजल लगा हुआ है अगर नहीं तो आज का ये हमारा वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए जिसमें आज हम आपको पांच ऐसी कस्टम मेड बाइक दिखाने वाले हैं जिने इस तरह से मोडिफाई किया गया है जुसे देखने के बाद आपको यकी नहीं होगा कि ऐसी भी बाइक इस दुनिया में हो सकती है तो लेट्स स्टार्ट टॉप फाइब कस्टम मेड बाइक इन दे वर्ल्ड हबलिस हारले डेविडसन ये मोटरसाइकल दुनिया के सबसे अनोखी कस्टम मेड मोटरसाइकलों में से एक है जुसे कैलिफॉर्णिया की एक कस्टम मोटरसाइ ओल्क शूर्ट्रक्ट को और दिलाऊंट कीया है इस मोट्रसाइकल को मौर्डाइकल को सबसे अलग लुक और यूनिक डिजाइन देता है कि इस ओलिवुड मूविए में दिखाए जाने वाली सूपर पाय की तरह लगती है अपने इसी लुक के कारण ये जहां भी जाती है लोगों का ध्यान अपनी ओड आकरशित करती है हबलिस डिजाइन के अलावा इस मोटर साइकल में सिलिक चौपर स्टाइल भी है इस मोटर साइकल में हारले डेविड्सन इंजन का उप्योग किया गया है हबलिस हारले डेविडसन बाइक अपने इसी लुक के कारण कस्टम बेड मोटर साइकलों में एक अलग ही पहचान रखती है डॉज टॉम हॉक दुनिया की सबसे तेज बाइक का ताज इसके सिर है ये सुपर बाइक 672 किलोमेटर प्रती घंटी की स्पीड से दौड सकती है जो की हरान कर देने वाली है एक नौन स्ट्रीट लीगल कॉंसेप्ट बाइक है जिसे डॉज ने 2003 में North American International Auto Show में पेश किया था जहां इसके डिजाइन को लेकर ये आकर्शन का केंद्र रही है डॉज टॉम हॉक में चार पहिये दो आगे और दो पीछे दिये गए है टॉम हॉक में 8,277 CC का 10 सिलेंडर 90 डिग्री VIP इंजन लगा है V-Train इंजन लिक्विड कूल्ड है और 2-speed sequential racing style gearbox के साथ आता है ये 25,600 RPM पर अधिकतम 500 BHP उत्पन करता है जो इसे अब तक की सबसे शक्तिशाली बाइक बनाता है इसका पीक टॉर्क आउटपूट 712 NM है जो 4,200 RPM पर आता है ये concept बाइक Dunlop Symmetrical Tires के साथ 20 इंच बिलेट अलियूमिनियम पहियों पर चलती है Dodge Tom Hawk का बजन लगबग 680 kg है इसके चार पहिये डिजाइन के कारण इसकी एक अनुठी handling विशिशता है जो उच्च गती पर अधिक स्थेरता और नियंतरन प्रदान करती है इसका 8,277 CC इंजन भी इसे दुनिया के सबसे ज़्यादा CC बाइक्स में से एक बनाता है TMC डूमॉंट हबलेस बाइक इस मोटरसाइकल को ब्राजील के पुर्व F1 ड्राइवर TARSो मारकेस ने डिजाइन किया था यह दिखने में बहुत ही अजीब लगती है आपने शायद ही ऐसी मोटरसाइकल का भी देखी होगी इस मोटरसाइकल का नाम ब्राजील के आविशकारक अलबर्टो सैंटोस डूमॉंट के नाम पर रखा गया है इस बाइक में 300 HP 6 सिलेंडर वाला एक रॉल्स रॉइस का ताकतवर एरक्राफ्ट इंजल लगा है जिससे ब्राजील के कंपरी ने डिजाइन किया है का 8497 TMC डूमॉंट मोटरसाइकल में 36 इंच के हबलिस रिम है जो किसी भी मोटरसाइकल पर अब तक यूज किये गए सबसे बड़े रिम है इसके लावा पर ही रिम के अधार से जोड़े हुए है जो कि मोटरसाइकल को फ्लोटिंग रूप देते हैं पतले रिम वाले हबलिस वेल और लॉंगस्ट लिक डिजाइन की वज़़ा से ये मोटरसाइकल किसी एलियन बाइक जैसी फील देती है इस बाइक को रियल लाइफ में देखना काफी अमेजिंग एक्सपिरियन्स होगा लेकिन अपनी नाजब डिजाइन की वज़़ से ये मोटरसाइकल अपनी मैक्सिमम पावर को यूज नहीं कर सकती है इस बाइक को टार सो मारकेस ने अपने रेसिंग करियर से रिटायर होने के बाद कई सालों तक कड़ी मेहनत के बाद इस यूनिक डिजाइन वाली मोटरसाइकल को बनाया था ये बाइक भी एक कस्टम बेड बाइक है ट्रॉन मोटर साइकल को कलाकार डेनियल साइमन द्वाला डिजाइन किया गया था जोने ने पारकर ब्रदर्स कॉंसेप्ट को अपना ब्लू प्रिंट सौप दिया था बाद में इसे पारकर्स ब्रदर्स ने बनाया था पारकर ब्रदर्स को इस बाइक को बनाने का आईडिया ट्रॉन मुवी से देख कर आया था क्योंकि ट्रॉन मुवी में इस तरह की बाइक को दिखाया गया था इस बाइक में हबलिस टायर लगे हुए है और इन टायरों में LED लाइट्स को लगाया गया है जो इसे एक शांदार लुक देती है ये बाइक कुछी समय में 160 किलोमेटर के अफ़तार पकड़ लेती है आपको बता दें कि ये इलेक्ट्रिक बाइक है इसलिए इसमें इलेक्ट्रिक बाइक इंजन लगाया गया है एक फ्यूचरिस्टिक बाइक है जिसकी शुरुआती कीमत 55,000 डालर यानि कि लगबग 46,000,000 रुपए है कावा साकी जे कॉंसेप्ट दोस्तों ये एक इलेक्ट्रिक बाइक है और इसलिए इसमें पैटरोल या डीजल की कोई जरूरत ही नहीं पड़ती है इस बाइक में तीन बैटरीज दी गई है जो कि बाइक को सूपर पावर देती है इस बाइक में तीन पहियों का उप्योग किया गया है इस जे कॉंसेप्ट बाइक में आगे की तरफ तो पहिये दिये गये है जबकि पीछे एक पहिया मौजूद है इस बाइक की सबसे खास बात ये है कि इसे आप अपने हिजाब से एडजस्ट कर सकते हैं दरसल इस बाइक में राइडिंग के लिए दो मोड दिये गए हैं कमफर्ट और स्पोर्ट्स मोड इनके जरियर राइडिंग पोजिशन बदली जा सकती है बाइक चलाने वाले की सहुलियत को ध्यान में डखते हुए यसे ऐसे डिजाइन किया गया है कि अगर आप शहर में राइडिंग कर रहे हैं तो आप कमफर्ट मोड को यूज कर सकते हैं और अगर आप हाईवे पर राइडिंग कर रहे हैं झाल